तिरंगा है तो पहले तो जय हिंद everyone, and before we go ahead let's start.
आपने शायद सुना भी होगा बट नहीं।
नहीं, मैंने कभी ति, तिरंगा सब्जी मैंने कभी नहीं सुना है।
अच्छा तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा रेसिपी बताऊंगा एकदम पूरा हटके स्टेप बाय स्टेप एक दूसरे से।
रेसिपी बताओगे Viewers को पूरा स्टेप बाय स्टेप? अच्छा ये ये देखिए, ये ऐसा मिक्स नहीं होने वाला है, लकीरें भी अजीब होती है।
ये लकीर रह, लकीर रहने वाली नहीं है।
हाँ ये तो निकालने वाला है।
<laughs>
इस रेसिपी में दर्द आना बाकी था। लकीरें भी अजीब होती है, माथे पे लग जाए तो किस्मत बदल जाती है, हाथों पे आ जाए तो खून निकल जाता है, और रिश्तों में आ जाए तो दीवारें बन जाती है।
अरे वाह वाह वाह, अरे वाह वाह,
Food is excellent, the staff really good, helpful. It's like they really did the food the way I wanted.
अच्छा
They did a fantastic job and really tasty food.
अब पूरा पूरा ग्रुप है क्या? Is there a party? किसका बर्थडे चल रहा है? आप you are the birthday girl.
It's her sixtieth birthday.
Sixteenth birthday, yes, happy sixteenth birthday.
Yes.
What's your name? क्या नाम है आपका?
Radha Mittal.
सो यहाँ पे आपने बर्थडे पार्टी करो।
Yeah, no, uh, we had celebrated. These are my friends. They've come from all over Mumbai, Kota, uh, Pune, uh, Dubai, Bangalore.
अच्छा, lovely.
So they are just leaving today. So we are just. So we are I said Havmor is very good for.
And today again she's treating us.
अच्छा अच्छा,
I'm not treating them. They are treating me today. <laughs>
आपने शायद सुना भी होगा बट नहीं।
नहीं मैंने कभी ति, तिरंगा सब्जी मैंने कभी नहीं सुना है।
अच्छा तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा रेसिपी बताऊंगा एकदम पूरा हटके स्टेप बाय स्टेप।
रेसिपी बताओगे Viewers को पूरा स्टेप बाय स्टेप? एंड आपका कितने साल का एक्सपीरियंस है?
मेरा सर सत्रह साल है ये।
सेवनटीन इयर्स का इनका एक्सपीरियंस अब आपके किचन में आने वाला है।
यस विद
तिरंगा सब्जी आ रही है, बने रहे, देखते रहे my kind of productions. Let's go some. तो शेफ समीर अभी क्या स्टार्ट कर रहे हैं?
आ, अभी हम तिरंगा सब स्टार्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए जिसके लिए तीनों अलग अलग ग्रेवी है, तीनों अलग अलग प्रिपरेशन है वेजिटेबल के साथ और पनीर के साथ।
जी हाँ जी,
तो पहले अपने रेड ग्रेवी वाला बनाए, तीन कलर की ग्रेवी है, red yellow and green.
रेड ग्रेवी पहले स्टार्ट कर रहे हैं, तीन कलर की ग्रेवी है। ओके Okay start करते हैं। सबसे पहले ऑयल ले रहे हैं,
हाँ यस, पहले ऑयल लगे, पहले अपने रेड ग्रेवी बनाएंगे।
सबसे पहले रेड बना रहे हैं। सो रेड ग्रेवी तीखा रहेगा कि टैंकी रहेगा?
टेंगी,
अच्छा ये टैंकी रहेगा, तीखा नहीं रहेगा।
थोड़ा सा इतना तीखा नहीं बट मीडियम स्पाइसी रहेगा।
ओके सो सबसे पहले रेड ग्रेवी बनाई जा रही है, जिसके लिए इन्होंने गार्लिक लिया है दो चम्मच, अनियन
गार्लिक, यस अनियन,
अनियन तीन चम्मच
अच्छे से सौते करना उसको, थोड़ा सा ब्राउन होगा।
जी, ब्राउन होने तक।
ग्रीन चिली,
अभी थोड़ा सा इन्होंने ग्रीन चिली डाला, और ये क्या डाल रहे हैं अभी?
रेड चिली,
अभी रेड चिली डाला है
क्योंकि हम कोई कलर यूज नहीं करते,
जी। अच्छा नेचुरल है पूरा, वाटर है,
नेचुरल है। यस वाटर,
पानी मिलाया हल्का सा,
क्योंकि वो मिर्ची जले भी नहीं और अपने को जैसा कलर चाहिए वैसा मिलेगा।
और फ्लेवर्स ब्लेंड हो गए। और ये है टमाटो प्यूरी।
ये टमाटो प्यूरी है,
अभी कितने देर इसको पकाना है?
इसको दस मिनट पकाना है तो अच्छे से कुक हो जाएगा।
जी
मैंने टमाटो प्यूरी के लिए पहले से ही टमाटो ब्लांच कर दिया है, तो क्या कुकिंग टाइम थोड़ा लेस हो जाता है।
जी जी। ब्लांच करके फिर आपने प्यूरी बनाया था,
प्यूरी बनाया है। थोड़ा सा इसमें काजू मगजतरी का पेस्ट करेंगे।
तो ये रॉयल टेक्सचर आ जाएगा एक, है ना, क्रीमी और शाही एक ये थिकनेस आ गया है इसमें।
यस, ये थोड़ा रिच यस रिच।
और आप चाहे तो काजू पेस्ट ही यूज़ कर सकते हैं अगर कोई मगज अवेलेबल नहीं है तो।
यस, थोड़ा सॉल्ट,
सॉल्ट,
थोड़ा red chilli बाकी गरम मसाला,
red chilli powder, गरम मसाला और ये coriander
coriander powder, kitchen king, and last में थोड़ा कसूरी मेथी।
और kitchen king कसूरी मेथी,
और इसका रिचनेस अगर बढ़ाना है तो थोड़ा क्रीम भी डाल सकते हैं।
और क्रीम चाहे तो आप डाल सकते हैं।
Yes,
तो ये हमारा ये रेड ग्रेवी का base base ready हो गया।
red gravy, base base gravy ready है।
ओके, तो शेफ अभी क्या कर रहे हैं?
अभी वही ग्रेवी अपना कंटिन्यू करेंगे, बट उसमें वेजिटेबल हमने टॉस नहीं किया, तो अभी वो स्टेप कंप्लीट करेंगे हम।
Okay, let's go for it. तो अभी सबसे पहले तेल ले रहे हैं, हमारा जो रेड ग्रेवी है उसको कंप्लीट करने जा रहे हैं।
यस, इसके लिए थोड़ा जीरा जाएगा,
जीरा जाएगा और यहाँ पे आपने लहसुन, गार्लिक, थोड़ा सा गार्लिक और mix mix vegetable.
थोड़ा सा गार्लिक है, थोड़ा सा, और सब vegetable, mix vegetable,
Mix vegetables में आ गया, मैं देख रहा हूँ बेबी कॉर्न आ गया है,
French beans है, बेल पेपर है, कैप्सिकम, ये थोड़ा सा हाँ बॉइल्ड है और थोड़ा सा फ्राई फ्राई है।
हल्का सा बॉइल्ड है, सेमी फ्राइड भी है। हाँ
यस, उससे क्या वेजिटेबल थोड़ा क्रंची रहता है और खाने में मज़ा आता है, क्रंच रहता है उसमें।
हाँ, खाने को मज़ा आएगा।
Red chilli powder थोड़ा सा, फिर गरम मसाला, किचन किंग है,
red chilli powder जी, गरम मसाला, किचन किंग,
फिर कोरिएंडर पाउडर भी है,
कोरिएंडर पाउडर आ गया।
और इसमें तो ग्रेवी डालेंगे अपना जो हमने टमाटो ग्रेवी रेडी किया।
ये हमने जो अभी बनाया था। अच्छा, ये टमाटो ग्रेवी कुछ एक्स्ट्रा बच गया, बन गया तो अपन फ्रिज में भी रख सकते हैं।
बिल्कुल इसको रख सकते हैं, अगर उसको थोड़े लंबे टाइम के लिए रखना है तो उसको फ्रोज़न करके रख सकते हैं, और जब भी चाहिए तो उसके दो तीन घंटे के पहले थॉ करके यूज़ कर सकते हैं।
हाँ, फ्रोजन करके रख सकते हैं। ये ग्रेवी से तो और दो तीन आइटम बनते होंगे ना, बटर चिकन में भी यही बनता होगा, वेज वेज मक्खन वाला जो बनाना आप बना सकते हो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। इसमें हमने सॉल्ट ऑलरेडी डाला हुआ है, प्लस जब वेजिटेबल ब्लांच किया था उस टाइम भी थोड़ा सॉल्ट था, इसलिए ज़्यादा सॉल्ट नहीं चाहिए इसमें।
जी नहीं चाहिए, ओके।
अभी हम फिनिश करेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी से, जिससे खुशबू आ जाएगा।
कसूरी में खुशबू आ जाएगी जी।
तो ये सब्जी रेडी है।
ये हमारी रेड वाली सब्ज़ी रेडी हो गई है।
यस यस,
तो ये अभी हो गया, अभी और दो सब्ज़ी बाकी है ना
अभी इसके बाद दो सब्जी है।
जी।
सो तिरंगा सब्जी का स्टेप वन हो चुका है जिसमें हमने रेड वाली सब्जी बना दी।
यस
अभी और दो बाकी है।
यस, अभी अभी दो बाकी है, जिस एक येलो बेस ग्रेवी है जो थोड़ा हेल्दी हेल्दी एलिमेंट है उसमें है, और दूसरा है वो अपना शाही वेजिटेबल यानी ग्रीन कलर का सब्जी है जिसमें पालक का पेस्ट और थोड़ा ग्रीन चटनी आएगा जो
और हाँ, जिसमें पालक मुझे लगता है इन्वॉल्व है। सो आप बने रहे। This would be a very interesting sabzi coming in your kitchen and of course you have to like this video, share this video and subscribe. जी हाँ, वीडियो को शेयर करें, चैनल का टेक केयर करें। Let's move ahead chef. कौन सी बना रहे हैं अभी?
और लास्ट में शाही वेजिटेबल यानी ग्रीन कलर में, यस, जिसमें पनीर भी पड़ेगा।
ग्रीन ग्रीन शाही वेजिटेबल ग्रीन, पनीर भी पड़ेगा। ओके, तो मतलब ये किसी को भी चाहिए तो ये तो एक ही डिश ऑर्डर कर लो तो सब आ जाएगा।
यस, तीनों सब्जी आ, मिलेगी और बहुत हैवी भी नहीं लगेगा क्योंकि इसमें काफ़ी न्यूट्रिशनल यानी पालक भी है, कर्ड बेस्ड ग्रेवी है, तो लाइट तीन वेराइटी आएगा।
और मतलब तीन तीन मूड, तीन वेराइटी आ जाएगी एक ही ऑर्डर पे।
यस,
तिरंगा सब्जी,
थोड़ा जीरा जीरा डालेंगे,
जीरा डाला है,
थोड़ा सा अनियन, थोड़ा सा गार्लिक।
अनियन, थोड़ा सा गार्लिक।
यहाँ लोगों को गार्लिक बहुत पसंद है।
हाँ, गार्लिक तो फ्लेवर आ ही जाता है, अच्छा है, जो good for health also. In fact heart के लिए भी गार्लिक बड़ा अच्छा होता है।
डेफिनेटली।
हल्का सा इसे सौते करना।
अभी इसमें मैंने आ, पालक का पेस्ट लिया है, यानी नमक नहीं है इसमें, खाली जस्ट बॉईल किया है, ब्लांच
पालक के पेस्ट में नमक तो नहीं है ना कुछ? जस्ट बॉइल्ड पालक और उसको पेस्ट बना दिया।
पेस्ट बनाया।
पालक पेस्ट है, तीन बड़े चम्मच ले लिया आपने।
यस,
पालक आ गया तो हेल्दी हो ही जाता है अपने आप।
इसमें थोड़ा सा ग्रीन पीस, पनीर भी आएगा, फ्रेंच बीन्स
ग्रीन पीस आ गया, पनीर भी आ गया, क्या बात है। फ्रेंच बीन्स, सब हरा हरा आ गया इसमें। अच्छा, लाल भी आ गया,
थोड़ा सा आएगा,
लाल रंग भी आ गया है, कॉलीफ्लावर भी आ गया।
कॉलीफ्लावर।
हल्का सा फ्राइड कॉलीफ्लावर है ये, अब आपको बता दूं।
अभी इसमें थोड़े अपने मसाले डालेंगे, salt,
अब मसाले आ रहे हैं इसमें, salt आ गया,
kitchen king,
kitchen king, coriander, धनिया पाउडर, गरम मसाला भी आ गया,
garam masala, yes. थोड़ा सा हम इसमें काजू मगज का पेस्ट भी डालेंगे जिसको हम वाइट ग्रेवी बोलते हैं,
काजू मगज का पेस्ट भी आ गया, काजू मगज का पेस्ट आ गया,
और फिनिश करेंगे हम क्रीम के साथ।
क्रीम भी आ गया, क्या बात है। तो ये तो काफ़ी रॉयल और रिच वाली ग्रेवी हो।
यस, अगर क्रीम घर में नहीं है, अगर यूज़ नहीं करना तो आप मलाई भी यूज़ कर सकते हो जो घर में इजीली अवेलेबल।
अच्छा, जो घर पे जो मलाई अवेलेबल है वो भी।
यस,
तो one thing I loved about the restaurant is the kitchen is very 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 organized. बहुत ही सुपर तरीके से इन्होंने ऑर्गेनाइज करके रखा है।
और थोड़ा सा टेस्ट के लिए थोड़ा यानी ओनली पालक पालक नहीं लगेगा, ये घर पे जो ग्रीन चटनी बनती है पुदीना धनिया की ग्रीन चीज, वो आप डाले डाल सकते हो, मिंट वाला मिंट वाला वाला फ्लेवर.
पुदीने वाली, अच्छा मिंट वाला एक इफेक्ट आ जाएगा। पुदीना और धनिया की चटनी आपने डाल देनी है।
Yes, and equal amount of pudina and dhania and lemon juice and salt, that's it.
हाँ, salt डाल के आपने ग्राइंड कर लिया, ये रेडी हो गया।
Yes, तो ये रेडी है अपना दू, दूसरा स्टेप कंप्लीट हो गया है।
एक और दूसरा स्टेप भी हो गया हमारा। स्टेप वन में रेड वाली सब्जी और स्टेप टू की हमारी ग्रीन वाली सब्जी।
रेडी हो गई है। क्या बात है, मतलब एक ही ऑर्डर में आपको इतना सारा स्वाद मिलने वाला है। बट बने रहे एंड तक, कहीं मत जाइए। तो भाई मेरा तो मन हो रहा है अभी खा लूँ। ये, ये देखो रेड वाली रेडी हो गई है <laughs> और ये एकदम ही टैंगी है, और ये ग्रीन वाली एकदम ही क्रीमी और हेल्दी है, पालक वाली। और अभी एक और ग्रेवी आने वाली है।
यस,
तो ये गलत बात नहीं होगी, एक ही ऑर्डर में कस्टमर पूरा सब कुछ मजे लेके जा रहा है।
इसके लिए तो है सर, हम हमारे कस्टमर खुश होने चाहिए, मज़ा लेना चाहिए उनको और पूरा।
<laughs> चल मज़ा आ जाएगा ना, तीन वेरिएशन आ जाएंगे।
यस सर, पूरा मज़ा आ जाएगा।
मतलब प्लेटर है, मतलब सब्जी का प्लेटर है। चलिए अब लास्ट वाली पे भी चलते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा। चलिए chef Sameer, go for it. इसके लिए क्या ले रहे हैं पहले?
आ, ये ग्रेवी बनाने के लिए प्योर घी।
हाँ हाँ हाँ, प्योर घी। हाँ, अहमदाबाद में प्यार है, प्योर घी नहीं आएगा मज़ा नहीं आएगा।
यस
घी, चीज़, मक्खन डिश में नहीं है।
यस, और जैसे सर मैंने बताया कि ये दही बेस्ड ग्रेवी है, तो इसके लिए जहाँ दही होता है तो वहाँ थोड़ा राई मस्टर्ड का और करी लीव का एक तड़का होना चाहिए,
अच्छा, मस्टर्ड जी जी जी,
हींग हींग के साथ।
हींग के साथ ना जी। तो ये राय लिया आपने।
ये राई का पूरा म्यूजिक,
हाँ हाँ हाँ, तड़ तड़ कर रही है। और ये curry leaves, very good for health.
ये करी leaves, थोड़ा सा हल्दी, हींग,
हींग, अब अब पूरे किचन में खुशबू
और ये मैंने दही और थोड़ा बेसन का घोल बनाया है।
जी। ये कैसे बनता है?
ये दही लेने का सर, कढ़ी के लिए।
जैसे वो कड़ी के लिए जो बनाते हैं।
यस, कढ़ी वाला।
सो, इसमें दही कितना रहेगा, बेसन कितना रहेगा?
इसमें अगर दही एक कप लेते हैं तो बेसन दो टी टीस्पून या तीन टीस्पून, क्योंकि वो थिकनेस।
ओके ओके, जो करी के लिए जैसे बनाते हैं वैसे जी।
यस, थोड़ा सा ग्रीन चिली कच्चा मैंने इसलिए डाला क्योंकि उसका टेस्ट अलग आता है।
नमक वमक कुछ नहीं है उसमें। ग्रीन चिली डाल दिया। ओके, ये आपने हल्दी चले गया, नमक आ गया।
थोड़ा सा हल्दी जाएगा, नमक,
ये ये क्या डाला था, कौन सा गरम मसाला?
गरम मसाला, किचन किंग, थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर।
किचन की कोरिएंडर।
में भी सेम थोड़ा बाकी वेजिटेबल पड़ेंगे।
ये क्या वेजीज आ गया, बेबी कॉर्न आ गया इसमें।
बेबी कॉर्न, बेबी कॉर्न है, बेल पेपर है, बेल पेपर थोड़ा कलरफुल लगेगा इसलिए।
और ये बेल पेपर आ गया।
सब्जी तो वही रिपीट होगी वापस।
अच्छा, कैरेट्स।
आ,
और अगर कोई एक आध सब्जी नहीं है तो भी आप दूसरी घर पे जो अवेलेबल है ले लो।
बिल्कुल बिल्कुल ले सकते हैं। फ्रेंच बीन्स, यस, और कॉलीफ्लावर, लास्ट में थोड़ा सा ग्रीन पीस।
फिलहाल आप मिक्स वेजिटेबल्स यूज़ कर रहे हैं। और ये आपने कॉलीफ्लावर भी आ गया। ओह नाइस
इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि दही वाला ग्रेवी है।
जी। टैंगी आ गया, क्रीमी आ गया, दही वाला भी आ गया,
यस, थोड़ा सा हम फिनिश कर सकते हैं क्रीम के साथ।
और क्रीम भी डाल दिया आपने।
यस, ये रेडी हो गया सर।
ये रेड वाला रेडी हो गया ना, ग्रीन वाला भी, और अब हमारा येलो वाला।
यस
क्या बात है, ये तिरंगा रेडी हो गया। सो शेफ, ये अभी मेरे को सीधा आप ऐसे ही सर्व करने वाले हैं कि कोई तरीका है इस, इसका?
यस, इसका तरीका है, मैं आपको दिखाऊंगा।
अच्छा, प्रेजेंटेशन भी अलग है, ये सीधा अभी मैं नहीं खा सकता हूँ एक तरीके से,
यस, प्रेजेंटेशन है। नहीं नहीं नहीं, ये, ये एक ही प्लेटर में आएगा, तीनों एक साथ। और आ, और आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि तीनों अलग है, तीनों कलर अलग।
एक ही प्लेटर में। अच्छा, ये एक ऐसा तरीका है, मैं देखना चाहूँगा आप लोग भी बने रहें।
डेफिनेटली।
तीन सब्जी बन गई, अब presentation is very important for the Tiranga sabzi. And चलिए कैसे प्रेजेंट करते हैं, let's have a look. So chef, अभी क्या प्रेजेंटेशन फाइनल स्टेजेस?
यस, अभी फाइनल प्रेजेंटेशन है, ठीक है।
जी
तो अभी ये जैसे तीनों ग्रेवी तीनों सब्जी अलग अलग है, तो कभी क्या होता था कि हम प्रेजेंटेशन करते थे तो कभी ये ग्रेवी ज़्यादा गिर गई, वो कम गिर गई, और थोड़ा लुक वाइज अच्छा नहीं लग रहा था।
जी हाँ। हाँ।
तो आ, हमारे जो बॉस है वो भी इन्वॉल्व हुआ इसमें कि भाई प्रेजेंटेशन थोड़ा सुधारो आप, बराबर।
हाँ, तो ये ये कस्टमाइज कर लिया आपने
तो हमने अभी ये नया इनोवेशन किया, इसको ये कस्टमाइज है, ये ऐसे सांचा हम बीच में रखते हैं।
साचा, ओके।
यस, तो जिसमें एक साइड में यानी वो नीचे तक बराबर, यस यस, और मिक्स नहीं होगा कुछ एक दूसरे से,
हम्म, अच्छा, ताकि सबको बराबर पोर्शन में सब्जी मिले, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा हो जाए। अच्छा, ये ये देखिए, ये ऐसा मिक्स नहीं होने वाला है। लकीरें भी अजीब होती है।
ये लकीर रहने वाली नहीं है।
हाँ, ये तो निकालने वाला है।
<laughs>
इस रेसिपी में दर्द आना बाकी था। लकीरें भी अजीब होती है, माथे पे लग जाए तो किस्मत बदल जाती है, हाथों पे आ जाए तो खून निकल जाता है, और रिश्तों में आ जाए तो दीवारें बन जाती है।
अरे वाह वाह वाह, अरे वाह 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 वाह।
दर्द है भाई, दर्द है। चलिए, पर यहाँ पे ये लकीर आपकी सब्जियों को अलग करके टेस्ट बरकरार रखने के लिए, सब्जियों में आ जाए तो तिरंगा सब्जी बन जाती है।
<laughs> अरे हाँ, Yes।
But look very nice, very nice, बहुत सुपर्ब लग रहा है।
ये अभी इसको, ये जैसे सर आपने बताया दीवार है, ये हम दीवार निकाल रहे हैं।
हाँ, ओ हो हो हो, स्प्रेड हुआ नहीं यार, ये तो एकदम सेपरेट ही रह गया।
नहीं, बिल्कुल नहीं होगा सर, बिल्कुल नहीं।
क्या बात है।
और इसका फाइनल गार्निशिंग करेंगे अपने।
चेरी ऑन the top, मिर्ची on the top.
Yes, fried chilli है।
ये प्रेजेंटेशन आपको कुछ ऐसा करना है, घर वाले खुश हो जाएंगे, बच्चे खुश हो जाएंगे। और ये जो सब्जी है ये पहले खाने से पहले आंखों से खाई जाएगी, है ना?
<laughs> यस डेफिनेटली, क्योंकि कुछ कोई भी रेसिपी होता है, कोई भी खाना होता है, वो पहले आंखों से ही खाता है।
और the presentation is amazing यार, मज़ा आ गया देख के। चलो मैं इसे ट्राई करूंगा और आपको बताऊंगा इसका स्वाद कैसा है। Look at this beautiful colour वाली तिरंगा सब्जी है ये। एंड वक्त आ गया है, मेरा फेवरेट टाइम आ गया है जब मैं इस सब्जी को खाऊंगा और आपको बताऊंगा कि इसका स्वाद कैसा है। I saw the preparation and chef Sameer was up to the mark. अलग अलग वेरिएशन आ गया। मैं तो एक ही चीज़ कहूँगा भाई, इसे ऑर्डर कर लो तो मतलब पूरा प्लेटर ही आ जाता है। मैं तो इसको सब्जी प्लेटर कहूँगा, बट येस तिरंगा है तो पहले तो जय हिंद everyone. And before we go ahead let's start. ये आ पहले रेड वाली खाएंगे, आ करो आ, <laughs> मैं खा लेता हूँ, आपको बताता हूँ कि स्वाद कैसा है। He said it's going to be tangy. पहले टैंगी है, उसके बाद उन्होंने जो मिर्ची डाली ना, उसका तीखापन भी वो लाल वाले में आ रहा है। सो it's tangy and तीखा। अब चलो येलो वाला देखते हैं कैसा है। मैं ऐसे ही खा रहा हूँ विदाउट रोटी पहले।
मस्त है, सब्जी कौन सब आ रहा है, लेकिन इसमें दही का फ्लेवर आ रहा है। तो जो लाल वाली सब्जी से मुझे मुंह में जो तीखापन था वो इसने एकदम ही कूल डाउन कर दिया। और अब बढ़ते हैं ग्रीन वाले की ओर। ग्रीन जिसमें पनीर भी I think डाला है उन्होंने, या या पनीर भी अच्छा खासा डाला है इनफैक्ट। आ करिए आ, ये भी मैं खा लेता हूँ। The green one is creamy and smooth. Overall तीनों की तीनों सब्जी will go very good with the rice and रोटी के साथ भी बहुत ही बेहतरीन रहेगा। एंड मैं आपको एक बात बता दूं, स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने खाया वैसे खाइएगा। पहले रेड खाइएगा, फिर उसके बाद ये कर्ड वाली और फिर क्रीमी। Overall amazing experience. और अहमदाबाद में मतलब मेरे जो एक्सपेक्टेशंस है और बढ़ते ही जा रहे हैं, मतलब इतना बेहतरीन खाना और वैल्यू फॉर मनी है। तो आपको यहीं पे आना, मैंने नंबर दिया। And these guys brand है सिंस नाइनटीन फोर्टी फोर यार, मतलब उनके बारे में क्या तारीफ़ करूँ। <laughs> इन्होंने मुझे इनवाइट किया तो मैं पूरी टीम को thank कहना चाहता हूँ। But whenever you are there in Ahmedabad, you need to be here and try this Tiranga sabzi. This is Mohsin Khan signing off with yet another bite. कौन सा वाला खाओ, ये कंफ्यूजन है, तीनों इतनी अच्छी, कौन सा वाला खाओ, मैं सोचते रहता हूँ। आप देखें।